Hello friend, welcome back to my channel Indian Beti Nidhi. Friends, आप मेरे चैनल में नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि चैनल की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Stuff Tomato, तो पूरा वीडियो देखिएगा फ्रेंड्स और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी रेसिपी। यहाँ मैंने ढाई सौ ग्राम टमाटर लिया है। फ्रेंड्स, आप ऐसे ही रेड कलर के टाइट टमाटर यूज़ कीजिएगा, कड़े टमाटर ही इस रेसिपी पे अच्छे लगते हैं। पिलपिले टमाटर नहीं यूज़ कीजिएगा, रेड टमाटर जो टाइट हो उन्हें यूज़ कीजिएगा। और हम इसमें स्टफिंग फिल करेंगे फ्रेंड, इसलिए हम इसमें कट करेंगे ऊपर से क्योंकि और इसके बीच के पार्ट को रिमूव करेंगे हम। स्टफिंग के लिए तैयार करेंगे टमाटर को। इस तरीके से ऊपर के पार्ट को कट कर लीजिएगा और बीच का जो ये पार्ट दिख रहा है आपको दाने वाला, इसे पूरा रिमूव कर देंगे हम। तो ये इस स्टफिंग Tomato के लिए टाइट टमाटर ही अच्छे होते हैं, तो इसके बीच का पार्ट जो अच्छे से आसानी से रिमूव हो जाता है और टमाटर हमारा फटता नहीं है, टूटता नहीं है। तो इस तरीके से रिमूव कर लीजिएगा। और जो इसका बीच का पार्ट निकला है टमाटर का, वो बेकार नहीं जाएगा, आगे हम ग्रेवी में यूज़ करेंगे। ये देखिए, इस तरह खाली कर लीजिएगा। मैंने यहाँ सारे टमाटर को खाली कर लिया इस तरीके से। ये देखिए, अब हम यहाँ पे ये जो टमाटर का बीच का पार्ट बचा है इसे यूज़ ग्रेवी में करेंगे। अब ये ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ रफली चॉप करके ऑनियन लिया है एक, और यहाँ गार्लिक ली है। अब यहीं पे मैं साथ में ही हरी इलायची पीस लूँगी, ग्रीन कार्डमम, और मैंने अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे छोटे-छोटे टुकड़े में काट करके इसको भी पेस्ट बना लेंगे, पीस लेंगे। और ये जो टमाटर का लिया है बचा हुआ पार्ट है, इसको भी ले लेंगे, साथ में ही पीस लेंगे और पेस्ट तैयार करेंगे हम। हमारा पेस्ट तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। अब हम स्टफिंग तैयार करेंगे। मैंने उबले हुए आलू, ग्रेट जिंजर और चॉप्ड ग्रीन चिली ली है। मैं यही आलू में मसाले ऐड कर दूंगी टेस्ट के according salt, half tablespoon turmeric powder और हाफ टेबल स्पून चाट मसाला पाउडर और half tablespoon roasted cumin powder ये लिया है। अब मैं यहाँ पे एक पैन लूँगी, इसमें वन टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे और अपने फिलिंग के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने वन पिंच हींग ऐड करी है और हाफ टेबल स्पून मैंने यहाँ क्यूमिन सीड्स और half tablespoon fennel seeds add करेंगे। हल्का सा सौटे करेंगे इसे। जब अच्छी सी खुशबू आने लगेगी तब इसमें हम चॉप्ड की हुई ग्रीन चिली ऐड करेंगे और इसको भी सौटे करेंगे। और फिर मैंने यहाँ पे ग्रेट किया हुआ जिंजर लिया है, इसे भी ऐड करेंगे। वन मिनट के लिए इसे सौटे करेंगे। जब वन मिनट के लिए अच्छा सा सौटे हो जाएगा, अदरक थोड़ा सा अच्छा सा भुन जाएगा, तब हम अपना उबले हुए जो आलू में मसाला मिला के हमने रखा हुआ है ना, उसको ऐड करेंगे। ये देखिए हमारा अदरक सौटे हो रहा है। अब हम यहीं पे ये ऐड कर देंगे आलू को।
मैश किए हुए आलू को ऐड कर देंगे और गैस के फ्लेम को बिल्कुल सिम रखिएगा, स्लो रखिएगा फ्रेंड। धीमी आंच में मसाला भूनेगा, जितना अच्छा भुनेंगे उतना टेस्टी बनेगा। तो धीमी आंच में अपने मसाले को भूनिएगा स्टफिंग के। ये देखिए हमारा मसाला भून चुका है। इसे ठंडा होने देंगे फ्रेंड्स। ठंडा हो चुका है। अब हम टमाटर के अंदर ये स्टफिंग को फिल करेंगे। तो इस तरीके से फिल कीजिएगा। और फ्रेंड्स इसको बिल्कुल दबा दबा के फिल नहीं करना है, जितना आसानी से फिल हो चुके उतना ही कीजिएगा, नहीं तो जब आप टमाटर को पकाएंगे तो आपके टमाटर फट जाएंगे और जो स्टफिंग है वो बाहर आ जाएगी। तो जितना हो सके उतनी ही स्टफिंग इसमें भरिएगा। ये देखिए इस तरीके से भर लीजिएगा सारे टमाटर को। अब हम दूसरा पैन लेंगे, यहाँ पे हम ग्रेवी तैयार करेंगे। तो टू टेबल स्पून हमने यहाँ पे ऑयल लिया है फ्रेंड्स। ऑयल गर्म हो जाएगा तो मैं यहाँ पे कुछ होल स्पाइसेस लिया है मैंने, ये देखिए। तो इससे हम ऑयल में डालेंगे और हल्का सा सौटे करेंगे, हल्का सा सौटे कर लेंगे। और जो मैंने यहाँ पे पेस्ट तैयार किया था वो पेस्ट इसमें ऐड कर देंगे और गैस के फ्लेम को सिम रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे ही अपना आ, मसाला भुनिएगा। जितने जितने कम आंच में, धीमी आंच में मसाला भुनेंगे आपका मसाला उतना ही टेस्टी बनेगा। तो इस तरह से इसे मिक्स कर लीजिए। दूसरे पैन में दूसरी तरफ मैंने एक पैन और लिया है, इस इसमें मैंने half tablespoon oil add किया है और इस इसमें टमाटर जो स्टफ़ किया हुआ था उसे ऐड कर देंगे और इसको पकने देंगे फ्रेंड्स। और टमाटर को अच्छे से इसमें रखिएगा और सेलो फ्राई होने दीजिएगा, कहना चाहिए तो वो ढक पक जाता है फाइव मिनट में ही अलग से ही। और इसको ऐसे चला दीजिएगा ताकि ऑयल टमाटर में चारों तरफ लग जाए। ये देखिए इस तरीके से, और इसे कुक करने देंगे फाइव मिनट के लिए। फाइव मिनट में तैयार हो जाएगा ये। और दूसरी तरफ हमारा देखिए मसाला भून चुका है, है ना। अब इसमें मैं कुछ थोड़े ड्राई मसाले ऐड करूँगी। यहाँ पे मैंने half tablespoon turmeric powder, थोड़ा सा सॉल्ट और यहाँ पे मैंने half tablespoon coriander powder add किया है। हल्का सा पानी ऐड करेंगे ताकि मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं और जले नहीं। अब मैं यहाँ पे थोड़ा कश्मीरी मिर्च one tablespoon, one tablespoon लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगी और यहाँ पे मैं एक टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करूँगी और हाफ टेबल स्पून यहाँ पे मैं रोस्टेड क्यूमिन पाउडर ऐड करूँगी। ये देखिए, और हल्का सा चला देंगे इसको हल्का सा, और ये अभी ये भुनने देंगे इस मसाले को और धीमी आंच में ही मसाला भुनेगा। अब यहाँ पे मैं यहाँ पे वन टेबल स्पून कसूरी मेथी ऐड करूँगी। इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है और ग्रेवी का टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है। तो इसको ऐड करूँगी और मसाले को भुनने देंगे। दूसरी तरफ हमारा पाँच मिनट हो चुका है और हमारे टमाटर देखिए कुक हो चुके हैं, पक चुके हैं। आपको अलग से ही दिख रहा होगा, स्टफिंग बिल्कुल बाहर नहीं निकली है, बिल्कुल फिल है। और ये देखिए, इसलिए बिल्कुल टाइट टमाटर यूज़ कीजिएगा आप और स्टफिंग को ज़्यादा दबा के नहीं भरिएगा।
अब हम अपने ग्रेवी को देखते हैं। ये देखिए भुन चुकी है ये भी अच्छी तरीके से। अब इसमें हल्का सा बटर ऐड करेंगे। आपके पास बटर हो, घी हो, कुछ भी ऐड कर सकते हैं। इससे ग्रेवी बिल्कुल स्मूथ बनेगी और बहुत टेस्टी बनेगी। तो घी या बटर में से कुछ भी आप ऐड कर सकते हैं जो आपके पास हो। अब हल्का सा पानी ऐड करेंगे और चला देंगे, क्योंकि अब मुझे यहाँ पे मिल्क ऐड करना है। तो हम यहाँ पे मिल्क ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एक कप मिल्क ऐड किया है और अच्छे से चलाते रहेंगे और थोड़ी देर चलाते रहिएगा फ्रेंड्स। और गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दीजिएगा, धीमी कर दीजिएगा और फ्रेश क्रीम डालिएगा। जब आप मिल्क और फ्रेश क्रीम ऐड करें तो चलाते रहिएगा। गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम कर दीजिएगा तो फटेगा नहीं। इसे कुक करने देंगे फाइव मिनट के लिए। फाइव मिनट बाद देखिए कुक हो गया है, ऑयल भी ऊपर ऊपर आने लगा है। ये देखिए इस तरीके से। अब यहाँ पे हम half table spoon sugar add करेंगे। इससे क्या होता है कि मसाला जो है वो बैलेंस हो जाता है ग्रेवी में। और ये देखिए हमारा मसाला तैयार हो चुका है। फाइव मिनट और कुक किया था मैंने। ये देखिए इस तरीके से हमारा मसाला तैयार हो चुका है। बहुत टेस्टी ग्रेवी बनी है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बताइएगा। और दूसरी तरफ अब एक हम सर्विंग बाउल लेंगे, उस पर हम अपने टमाटर को इस तरीके से सेट कर देंगे। फ्रेंड्स ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी फ्रेंड्स। और ये देखिए इस तरीके से सेट कर दिया है मैंने टमाटर को, कितने बढ़िया लग रहे हैं। स्टफिंग बिल्कुल फिल है, अच्छे से भुनी हुई स्टफिंग है। और जो मैंने ग्रेवी तैयार की है इसको ऊपर से हम ऐसे सर्व कर देंगे। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आप अगर स्टफिंग Tometo बनाते हैं तो कैसे बनाते हैं, आपको मेरा ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Friends thanks for watching friends, thank you so much.